स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel maths अड्डा में। चलिए मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके। आज हम बात करेंगे SK Jha sir का NTPC practice set 4 का। SK Jha sir का NTPC practice set 4 की हम बात करेंगे, ठीक है। हम क्वेश्चन करेंगे मैथ का, ठीक है। तो चलिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अंत तक देखें। देखिए प्रैक्टिस सेट 3 का कुछ क्वेश्चन बाकी है, मैं उसको अगले वीडियो में करा दूंगा। 5-6 क्वेश्चन बाकी है, मैं उसका एक अलग वीडियो बना के डाल दूंगा। तो अभी हम प्रैक्टिस सेट 4 करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन दिया गया 41 क्वेश्चन, ठीक है। 41 क्वेश्चन में कह रहा है x, x plus 3, x plus 5, x plus 8, x plus 9 दिया हुआ है। X, x plus 3, x plus 5, x plus 8 और x plus 9। 1 2 3 4 5, ये 5 संख्या दिया हुआ है। इस प्रेक्षण का माध्य दिया हुआ है 9। इन सभी का जो माध्य है वो माध्य हमारे को दिया हुआ है 9, ठीक है। तो पूछ रहा है कि अंतिम 3 प्रेक्षणों का माध्य क्या हो जाएगा। अंतिम 3 प्रेक्षण जो होगा उसका माध्य क्या होगा, अंतिम 3 जो होगा। तो सबसे पहले हम इसका माध्य निकाल लेंगे तो हमारा x का जो वैल्यू है वो पता चल जाएगा। उसके बाद अंतिम का 3 हम निकाल के कर लेंगे। देखिए माध्य क्या होता है, देखिए माध्य और एवरेज दोनों सेम ही होता है। जो औसत होता है और माध्य बराबर होता है, क्योंकि माध्य भी होता है सभी संख्याओं का योग, सभी संख्याओं का योग, सभी संख्याओं का योग बट्टे सभी संख्या। माध्य भी होता है सभी संख्याओं का योग बट्टा सभी संख्या, यानी जितना संख्या दिया रहेगा वो, ठीक है। तो चलिए माध्य हमारे पास दिया हुआ है 9, तो माध्य का वैल्यू हमारे पास दिया हुआ है 9, बराबर में करेंगे सभी संख्या क्या है, x plus x plus 3 plus x plus 5 plus x plus 8 plus x plus 9, ठीक है। और इन सभी का संख्या कितना दिया हुआ है, इन सभी का संख्या 1 2 3 4 5, तो नीचे लिख लेंगे 5। अब क्या करेंगे, 5 को इधर भेज देंगे, 5 इधर जाके 9 से गुना हो जाएगा, तो 9 गुना 5 बराबर x को यहीं जोड़ लेते हैं, 1 2 3 4 5, 5x है तो 5x लिख लिए, ठीक है, प्लस 3 5 3 8, 8 8 16 9 25, तो ये हो गया 25। अब देखिए यहाँ से हम x का वैल्यू निकाल लेंगे, 5x बराबर क्या हो जाएगा, 9 5 45, तो 45 माइनस 25, तो 5 1, तो देखिए 5x का वैल्यू हमारे पास 20 आ गया, तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा, x का वैल्यू आ जाएगा 20 बट्टे 5 यानी कि 4। जब x का वैल्यू हमारे पास 4 आ गया तो पहला वैल्यू क्या है x, x का मान हमारे पास 4 आ गया, तो x plus 3 का मान क्या आ जाएगा, 4 प्लस 3 बराबर 7। दूसरा पद है x plus 5, तो 4 प्लस 5 यानी कि 9। तीसरा पद है x plus 8 यानी कि 4 प्लस 8 12। चौथा पांचवा पद है x plus 9 यानी कि 4 प्लस 9 बराबर 13। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि अंतिम तीन प्रेक्षण का, अंतिम तीन, 1 2 3, अंतिम तीन प्रेक्षण का माध्य पूछा है, तो क्या कर देंगे, माध्य क्या होता है, सभी संख्याओं का योग बटा सभी संख्या, तो अंतिम तीन हो जाएगा 13 प्लस 12 प्लस 9 बटा में 3, तो इसको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 3 2 5, 9 5 14 के 4, हाथ में 1 1 1 2 1 3, 1 1 2 1 3, यानी कि 34 बटा 3 हमारा आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 में कह रहा है क्वेश्चन, यदि 3 √5 प्लस अंडर रूट 125 बराबर है 17.84 के, ठीक है, ये 3 √5 बराबर अंडर रूट 125 बराबर है 17.84 के, तो हमसे पूछा है अंडर रूट 80 प्लस 7 √5 का मान क्या हो जाएगा। देखिए कुछ नहीं करना है, हम क्या करेंगे, ये अंडर रूट 80 जो है ना, अंडर रूट 80 को यहाँ पे हम तोड़ देते हैं, ठीक है, 4 गुना 4 गुना 5, 4 चौके 16 5 80 प्लस 7 √5 को 4 यहाँ से 2 4 है तो 4 1 बाहर आ जाएगा, तो अंडर क्या हो जाएगा 4 √5 प्लस 7 √5, तो ये क्या हो जाएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा 11 √5। जब ये हो जाएगा 11 √5, और √5 का वैल्यू हम जानते हैं कि √5 का वैल्यू होता है 2.23, ठीक है, तो 11 गुना 2.23 को गुना करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आपका अगर 223 और 322 इसको जोड़ देंगे, 3 3 2 5 2 2 4 2 24.53 इसका आंसर हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, 24.53 इसका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। बिल्कुल इजी है, इसमें कुछ नहीं करना है, ये सिर्फ आपको दिखा रहा है कि इतना का मान इतना दिया गया है, ठीक है, लेकिन हमको निकालना ये है, हम बिल्कुल ऐसे कैलकुलेशन करके ये जो √5 यहाँ पे है इसके बराबर ही इसको कर दिए ताकि आसानी हुआ, दोनों 11 √5 हो गया और √5 का वैल्यू हम पुट किए और हमारे पास आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्या 13 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है, AB बड़े वृत्त का व्यास है और BD छोटे वृत्त के लिए स्पर्श रेखा है जो इसे D पर स्पर्श करता है, तो AD की लंबाई बराबर है, AD की लंबाई जो है वो बराबर है, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। दो संकेंद्रीय वृत्त का मतलब हो गया एक ही केंद्र पे दो वृत्त बना हुआ है। मान लीजिए ये एक वृत्त हो गया और ये एक वृत्त हो गया। इन दोनों का जो केंद्र है ना वो एक ही है, संकेंद्रीय है। मान लीजिए कि जो पहला इस वाले रेडियस को हम मान लेते हैं, क्वेश्चन में भी दिया कुछ नहीं, ये हम मान लेते हैं ये सेंटर ओ है, ओ से यहाँ पे एक चला गया, चाहे चलिए इसको ए बी ही मानते हैं। ये बड़ी वाले भुजा का जो त्रिज्या दिया है इसको ए और इसको बी मानते हैं। इसका जो दिया हुआ है 13 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। अब क्वेश्चन में कह रहा है ए बी बड़े वृत्त का व्यास है, यही ए बी जो है बड़े वृत्त का व्यास है। अगर हम इसको बढ़ा दें, चलिए इसको हम बढ़ा के यहाँ पे सी मान लेते हैं, यहाँ पे सी है, ठीक है। अब कह रहा है 8, छोटा वाला जो त्रिज्या है वो 8 सेंटीमीटर है, तो ए बी वृत्त का व्यास है और बी डी छोटे वृत्त के लिए स्पर्श रेखा है। बी डी जो है, बी से जो डी है ये इसको स्पर्श कर रहा है, यहाँ से इस वृत्त को स्पर्श कर रहा है, ठीक है, इसको स्पर्श कर रहा है, ठीक है। अगर कोई भी स्पर्श करके मान लीजिए एक रेखा यहाँ से यहाँ तक जाता है, ठीक है, तो केंद्र से, सेंटर से इस पे अगर हम लंब डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये समकोण हो जाएगा। देखिए क्या होता है, जब भी अगर किसी भी वृत्त के जीवा पर अगर आप लंब डालते हैं तो वो जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है। वही कंसेप्ट पे मान लीजिए यहाँ से हमने यहाँ तक इस पॉइंट को बी और ये है डी, डी को स्पर्श करते हुए कोई रेखा मान लीजिए आगे बढ़ रहा है, इसको हम ई मान लिए, A B C D E, E मान लिए, ठीक है। अब कह रहा है जो इसका लंबाई है, जो केंद्र से ए डी का जो लंबाई है ये 8 सेंटीमीटर है, यहाँ से यहाँ तक जो त्रिज्या हो गया वो छोटा वृत्त का त्रिज्या हुआ। और ए बी जो है, देखिए ए डी जो है, ए बी का मान 13 सेंटीमीटर है, ये बड़ा त्रिज्या है, ठीक है। और ए डी जो है, ए डी का मान 8 सेंटीमीटर है, ये छोटे वृत्त का त्रिज्या। अब देखिए मान लीजिए ये 8 है और ये समकोण त्रिभुज बना रहा है, तो पाइथागोरस प्रमेय से हम डीबी का मान निकाल लेंगे। तो डीबी का मान क्या हो जाएगा, डीबी का मान हो जाएगा डीबी स्क्वायर बराबर हो जाएगा AB square minus AD square, ठीक है, क्योंकि कर्ण दिया हुआ है, ये एडी आधार हो गया, ये लंब हो गया, ये कर्ण, कर्ण का मान 13 दिया हुआ है, लंब का मान 8 दिया हुआ है, तो बीडी का मान निकाल लेंगे। तो बीडी का मान अगर हम निकालेंगे तो ये है आधार, तो आधार स्क्वायर बराबर क्या होता है, कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर के, ठीक है। तो हमारे पास कर्ण का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 13 का स्क्वायर, 13 का स्क्वायर माइनस 8 का स्क्वायर, तो 13 का स्क्वायर होता है 169 माइनस 8 का 64, तो यहाँ से आ जाएगा 105।
तो आधार स्क्वायर का मान 105 आया, तो आधार का मान कितना हो जाएगा अंडर रूट 105, यानी कि BD का मान हो गया अंडर रूट 105। अब देखिए कंसेप्ट को समझिए क्या, अगर ये 105 है तो ये जो मेरा संख्या इधर बढ़ा हुआ है ये भी अंडर रूट 105 होगा, क्योंकि जीवा पर खींचा गया लंब जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है, तो ये दो बराबर भागों में बांट रहा है। देखिए मेरा वृत्त अलग बन सकता है, थोड़ा सा देखने में अलग होगा, लेकिन कंसेप्ट को आप समझिए। जीवा पर खींचा गया लंब जीवा को दो बराबर भागों में, ये तो जीवा ही है, जीवा पर खींचा गया लंब जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है। अगर इसका मान 105 है तो अंडर रूट 105, तो इसका भी मान अंडर रूट 105 होगा। अब देखिए इस वाले का मान AD का मान अगर 8 है तो ये वाला अगर हम संख्या देखें, ये CE का मान, तो हमसे क्या पूछ रहा है, ये वाला पोर्शन हमसे पूछ रहा है कि इसका मान क्या होगा, यही इसी का मान हमसे पूछ रहा है कि इसका लंबाई क्या होगा, ये जो लंबाई है। अब देखिए इसका मान अगर 8 है तो इसका दुगना ये होगा, ठीक है, क्योंकि सी आपका थेल्स प्रमेय के हिसाब से CE बराबर AD, C बराबर AD बटा R बटा 2R, R बटा 2R, R से R cut गया एक बार, और CE का मान हमको नहीं पता है, तो AD बटा, सॉरी ये AD बटा CE बराबर R बटा 2R। तो AD का मान हमारे पास 8 दिया हुआ है, CE का मान हमको इस वाले का मान निकालना है, तो R बटा 2R, R से R cut जाएगा, तो CE का मान क्या हो जाएगा 8 गुना 2 बराबर 16, यानी कि इसका मान, इस वाले का मान 16 है और इसका मान अंडर रूट 5 है, तो क्या आप इसका मान नहीं निकाल सकते हैं? इसका मान बिल्कुल निकाल देंगे जी। पाइथागोरस थ्योरम कहता है कि कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। पाइथागोरस प्रमेय से अगर हमको CD का मान निकालना है तो हम क्या करेंगे, CE का स्क्वायर प्लस DE का स्क्वायर कर देंगे। तो CE का स्क्वायर कितना है, 16 का स्क्वायर प्लस अंडर रूट 105 का स्क्वायर। तो जब आप 16 का स्क्वायर कीजिएगा तो 16 का स्क्वायर 256, अंडर रूट 105 का स्क्वायर कीजिएगा तो 105 ही रह जाएगा। तो यहाँ से 6 5 11 के 1, 5 1 6 और 2 1 3। CD का मान, CD square का मान अगर 361 है तो CD का मान क्या हो जाएगा, CD का मान आपके पास 19 आ जाएगा। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, आपका ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं है, अगर आपने डायग्राम को सही से समझ लिया तो आप इजीली इसको निकाल सकते। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि under root 72 plus under root 72 प्लस अंडर रूट 72, ये सारा रूट में plus dot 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 infinite तक गया, ठीक है। देखिए इस टाइप के प्रश्न को हम कैसे करेंगे, कुछ नहीं करना है, बिना पेन पेपर का आप कर सकते हैं। क्वेश्चन देखें 72 है, इसको इस तरीके से फैक्टर कीजिए कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस एक आया, तो यहाँ पे 9 और यहाँ पे 8 9 72, डिफरेंस कितना है, एक डिफरेंस है। अगर प्लस दिया है, प्लस साइन हो, प्लस साइन हो तो बड़ा वाला संख्या लें, तो बड़ा वाला संख्या लें, बड़ा वाला संख्या लें। अगर माइनस साइन हो, यानी क्वेश्चन में यहाँ पे प्लस दिया है, अगर माइनस साइन हो तो छोटा वाला संख्या लें, हो तो छोटा वाला संख्या लें, ठीक है। देखिए अब देखिए इसमें क्या लेना है हमको, 9 और 8 में सबसे बड़ा कौन है, 9, तो हमारा 9 ही आंसर हो गया, क्योंकि हमको प्लस में बड़ा वाला संख्या लेना है, माइनस में छोटा वाला संख्या लेना है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो गया, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर इसी में रहता, मान लीजिए अंडर रूट 20 plus under root 20 plus under root 20 plus dot dot dot, तो इसका आंसर क्या होगा, कुछ नहीं करना, 20 को फैक्टर करना है 5 4 में, और बड़ा प्लस है तो बड़ा वाला आंसर होगा, तो 5 आपका आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे माइनस रहता इसी क्वेश्चन में, अगर हम यहाँ पे माइनस दे दें, यहाँ पे माइनस दे दें, तो इसका आंसर 4 आएगा। क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं। 45 क्वेश्चन है, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ठीक है। क्वेश्चन में दो संख्याओं का गुणनफल 0.432 है, यदि एक संख्या 1 6 है तो दूसरी संख्या क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन में होना चाहिए कि एलसीएम और एचसीएफ का गुणनफल, एलसीएम और एचसीएफ का गुणनफल 0.432 होना चाहिए और एक संख्या का मान 1.6 होना है, तो दूसरी संख्या हमसे पूछता है। ऐसा क्वेश्चन होना चाहिए क्योंकि इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए इसमें क्या है, इसका एक क्वेश्चन आपको एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, उसमें देखने को मिलता है। सिंपल सा कुछ नहीं करना है, एलसीएम गुना एचसीएफ बराबर क्या होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या होता है। इसमें आपका 3 का वैल्यू दिया रहता है। इस टाइप के क्वेश्चन में आपका 3 वैल्यू दिया रहेगा, एक वैल्यू आपको निकालने को पूछेगा। जैसे जो क्वेश्चन दिया है कि दो संख्याओं का गुणनफल, ये एलसीएम और एचसीएफ का गुणनफल दिया हुआ है 0.432 और एक संख्या हमारे पास दिया हुआ है 1.6, तो दूसरी संख्या पूछा है। अब देखिए अब आप क्या करेंगे, दूसरी संख्या आपसे पूछा है तो कुछ नहीं करना है, 0.432 को 1.6 से भाग दे देना है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए जब आप इसको भाग दीजिएगा, अगर 0.0 सीरीज में नहीं आप दे सकते हैं 0 में, तो इसको फॉर्मेट चेंज कर दीजिए, 1000 से गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा 432, 1000 से नीचे गुना कीजिएगा तो ये हो जाएगा 16 गुना 100, ठीक है। तो 16 दूना 32 और 16 दूना 32, 32 हो गया, तो 3 में से 2 गया 1 और 112, 16 सते 112 हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा 27/100, 27/100 का मतलब हो गया 0.27 हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है 46 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि राम के मासिक घरेलू खर्च का प्रतिशत वितरण 4 खंडों में निम्नलिखित है। एक पाई चार्ट दिया हुआ है, ठीक है, ये एक पाई चार्ट है, ठीक है, इसको 4 भाग में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। ये EMI है, ठीक है, किसी भी चीज़ का वो EMI देता होगा 46%। ग्रॉसरी जो है, ग्रॉसरी में उसका 27% जाता है, ठीक है। सेविंग करता है 18%, सेविंग्स 18%, और यहाँ पे पेट्रोल में खर्चा है, पेट्रोल महंगा है तो पेट्रोल में खर्चा इसका 8% है, ठीक है। ये टोटल 100% होगा, ठीक है। प्रतिशत 4 खंडों में यदि वह 55,000 रुपया महीना कमाता अर्जित करता है, 55,000 रुपया अर्जित करता है यानी ये कमाता है, ठीक है, तो प्रत्येक माह में उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली EMI कितनी है। अब देखिए कुछ नहीं करना है, जो पूछ रहा है EMI पूछ रहा है तो 46%, ठीक है, 46% EMI है, ठीक है। तो क्या कर देंगे, 55,000 रुपया कमाता है, इसमें 46% आप EMI भरता है तो 46/100 कर देंगे, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया है। अब 46 को 550 से गुना कर देंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो चलिए 46 को 550 से गुना करेंगे तो आपका हो जाएगा, करिए लेते हैं, 55 को 6 6 5 30 के 0 3 6 5 30 33 4 5 20 के 0 2 4 5 20 2 22, यानी 0 3 3 2 5, 25,300 रुपया, 25,300 रुपया वो EMI भरता है। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 47, 47 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि 25%, 20% और 10% के क्रमिक बट्टों के समतुल्य एक अकेला बट्टा क्या होगा, यानी कि 25% और 20% और 10% का एक इतना डिस्काउंट ना देके एक क्रमिक छूट क्या हो जाएगा। देखिए 25% का मतलब होता है 25/100 यानी कि 1/4, 20% का मतलब होता है 1/5 और 10% का मतलब होता है 1/10, ठीक है। अब डिस्काउंट दे रहा है, 4 रुपया का सामान है, अगर आप 1 रुपया डिस्काउंट दिए तो उसको 3 रुपया में बेचेंगे। 5 रुपया का सामान है, अगर आप 1 रुपया डिस्काउंट देते हैं तो उसको 4 रुपया में बेचेंगे। और 10 रुपया का सामान है, 1 रुपया डिस्काउंट पे देते हैं आप तो 9 रुपया में बेचेंगे। ये 4 से ये 4 कट गया, ये हो गया 50 और 9 3 27। अब देखिए कितना का डिस्काउंट हुआ, 23 का डिस्काउंट होता है किस पे, 23 रुपया डिस्काउंट होता है 50 रुपया पे, तो 100% पे कितना होगा, 50 दूनी 100, 23 दूना 46% आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 48, 48 क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक ठोस सिलेंडर जिसके आधार की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर थी और ऊंचाई 9 सेंटीमीटर थी को पिघलाकर एक ठोस गोला बनाया जाता है। देखिए मामला है गड़बड़, क्या है, एक बेलन है, ठीक है, ये आपका बेलन है, ठीक है, इसका त्रिज्या दिया हुआ है, रेडियस जो है 6 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है, और ऊपर भी 6 होगा, और इसका जो एच है, ये एच कितना दिया हुआ है, 9 सेंटीमीटर था। अब देखिए एक बेलन का त्रिज्या 6 सेंटीमीटर था और हाइट 9 सेंटीमीटर था, इसको पिघला के अब क्या बनाया गया, इसको पिघला के मान लीजिए एक गोला बनाया जा रहा है, ठीक है, तो इस गोले का रेडियस हमको निकालना है, ठीक है। तो देखिए जो ठोस बेलन का जो आयतन होता है, क्या ठोस सिलेंडर, ये सिलेंडर है, इस सिलेंडर का जो आयतन होता है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच बराबर गोले का आयतन जो होता है वो होता है 4/3 पाई आर क्यूब. इसका ही हमको रेडियस निकालना है कि मान लीजिए इसको पिघला के हमको एक गोला बना दिया गया है, ठीक है, तो हमको इसका रेडियस पूछा है, इसका रेडियस क्या आ जाएगा, कुछ नहीं, पाई से पाई को काट दिए, आर हमारा कितना दिया हुआ है, तो हमारा ठोस सिलेंडर का आर दिया हुआ है 6, तो 6 का स्क्वायर गुना ऊंचाई हमारे पास 9 है, इसको बराबर कर देंगे 4/3 गुना आर क्यूब, ठीक है, ये हो जाएगा 36 गुना 9, ये 3 भी इधर आ जाएगा तो 3 को इधर ही कर देते हैं, और इस 4 से ये 4 आर क्यूब हुआ, तो 4 से 36 कट गया 9 बार में, तो ये क्या हो गया, आर क्यूब का मान कितना हो गया, 9 गुना 9 गुना 3, ठीक है। अब देखिए आर क्यूब का आर का मान निकालेंगे तो यहाँ पे क्यूबिक, यहाँ पे 3 आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 3 गुना 3 गुना 3 गुना 3, इस 9 को 3 गुना 3 लिख दिए और इस 9 को 3 गुना 3 लिख दिए और 3। अब देखिए क्या होगा, एक 3 जो है 3 3 इससे बाहर आ जाएगा क्योंकि ये आर क्यूबिक रूट है, ठीक है। तो 3 क्यूब अगर बाहर आ गया, 3 अगर बाहर आ गया तो अंदर क्या बच गया, ये दोनों 3, तो ये हो जाएगा 3 के 9, और यहाँ पे क्यूबिक रूट हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन आपका दिया होगा उसी टाइप का, देखिए ऑप्शन भी दिया हुआ है, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49, 49 क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में एक इक्वेशन दिया हुआ, देखिए 140 भागा 61 माइनस 36 माइनस 40 माइनस 60 भागा 12 गुना 6, ठीक है। ये स्मॉल ब्रैकेट, मिडिल ब्रैकेट, बड़ा ब्रैकेट, तीनों चीज दिया हुआ है। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आपको एनटीपीसी के एग्जाम में एक क्वेश्चन मिलेंगे, ये बिल्कुल इजीली पूछ लेता है। इसको करने से पहले आपको देखें इसमें बोडमास रूल फॉलो होता है, ठीक है। बोडमास रूल फॉलो होता है, पहले भाग का काम होगा, फिर गुना का, फिर ऐसे ही होता है, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। 140 भागा 61 माइनस यहाँ पे है 36 माइनस, अब देखिए इस वाले का हम काम करते हैं, 12 बटा 60 भागा 12, तो ये कट जाएगा कितना बार में, 5 बार में, ठीक है। तो 5 गुना 6 क्या हो जाएगा, 30, तो 40 माइनस 30 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे 40 माइनस 30, अब देखिए 40 माइनस 30 तो माइनस 10 होगा, तो 140 भागा 61 माइनस 36 माइनस, देखिए 40 माइनस 30 माइनस 10, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा, नहीं 40 में से 30 गया तो 10, तो यहाँ पे माइनस का 10 होगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस का 10 हो जाएगा, 40 में से 30 गया तो माइनस का 10, क्योंकि ये माइनस प्लस 10 होगा, 40 में से 30 गया 10 और ये माइनस तो माइनस का 10। तो यहाँ से आगे बढ़िए, 140 भागे 61 माइनस 36 में से 10 जाएगा तो कितना होगा, 26 होगा, तो यहाँ पे 26 आ गया। अब देखिए 140 भगा 61 में से 26 जाएगा तो 11 में से 6 गया 5, और 5 में से 2 गया 3। अब देखिए 140 भागे 35, 140 भागे 35 यानी कि 4 बार में ये कट जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 4 आएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 क्या कह रहा है कि एक लंबवृत्तीय बेलन जिसकी त्रिज्या 7 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 2 सेंटीमीटर है का आयतन क्या करना है, आयतन ज्ञात करना है। कुछ नहीं, हमको जानते हैं कि इसका वॉल्यूम क्या होता है, आयतन क्या होता है लंबी वृत्तीय बेलन का यानी कि सिलेंडर का, इस टाइप का जो सिलेंडर एक है, ठीक है, मान लीजिए ये सिलेंडर है, इसका त्रिज्या हमको दिया हुआ है 7 सेंटीमीटर और इसका एच हमारे पास दिया हुआ है 2 सेंटीमीटर। ये रहा एच और ये रहा आर। एच का मान हमारे पास 2 सेंटीमीटर दिया है, आर का मान 7 सेंटीमीटर दिया है। तो हमारा क्या होता है आयतन पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई का मान 22/7 और आर हमारे पास दिया है 7, तो 7 गुना 7 और एच 2, 7 से 7 कट गया, 22 दूना 44, 44 गुना 7, जब इसको गुना करेंगे तो 7 चौक 28 का 8 हाथ में 2, 7 चौक 28 और 2 30, यानी कि 308 सेंटीमीटर क्यूब हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा हमारा सही होगा? तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।